हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। इस वीडियो में मैं आपको जो हमारा सब्जेक्ट है aktu का mathematics 4, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो कि आपको सेकंड ईयर में देखने को मिल जाएगा। समय पहले हम यूनिट 1 की बात करते हैं। यूनिट 1 में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्या है, homogeneous linear partial differential equation. 100% chances देखने को मिलेगा। फिर इसके बाद आ जाते हैं non homogeneous linear partial differential equation, homogeneous linear partial equation, partial differential equation या नॉन होमोजीनियस लीनियर पीडीई में से दोनों में से कोई एक 100% आपको देखने को मिलेगा। और इसके बाद आ जाते हैं equation reducible to linear PDE. तो इसके अंदर इक्वेशन को रिड्यूस करना पड़ता है लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में, इसके भी 100% चांसेस है। एक या तो इन दोनों में से एक आएगा, इन दोनों में से एक आएगा ये, और एक ये ज़रूर आएगा। अगर ऐसा नहीं होता तो दोनों ऊपर वाले में से दे देगा, ये वाला ना देवे। वैसे ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर देख रहा हूँ मैं हर साल पूछा जा रहा है, तो ये वाला तो आएगा ही और इन दोनों में से एक भी पूछ सकता है वो। फिर आ जाता है Lagrange's equation method to solve linear partial differential equation. तो लैग्रांजेज मेथड को पढ़ लेना, इन्हीं सब में से आपको 2 नंबर के भी मिल जाएंगे और 7 मार्क्स के क्वेश्चन भी मिल जाएंगे। लैग्रांजेज के ऊपर पढ़ लेना है। और इसके बाद ना Charpit method to solve non linear partial differential equation, ये थोड़ा लंबा क्वेश्चन रहता है चारपिट मेथड वाला, तो इसको आप देख लेना, इंपॉर्टेंट तो ये भी 100% आएगा। लैग्रांजेस और चारपिट में से एक, एक 100% एक आएगा, पर थोड़ा ज़्यादा रहता है तो आप इसको देख लेना। इसका सब में लास्ट में करना, ऊपर वाले चारों के चारों पहले आप कर लेना, और सब में पहले तो आपको ये तीनों कर लेने हैं, ये तीनों सब में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद चौथा कर लेना, फिर लास्ट में देखना है पांचवा क्वेश्चन आपको। फिर उसके बाद हम आ जाते हैं सेकंड यूनिट पर। सेकंड यूनिट में क्या है, method of separation of variable. Method of separation of variable से एक क्वेश्चन आपको 100% देखने को मिल सकता है और ये आगे के क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको आना चाहिए। फिर one dimension heat equation, one dimension heat equation पढ़ लेनी, 100% चांसेस है। और one dimension wave equation, heat और वेव में से 100% आएगा। आधा मेथड, आधे इक्वेशन तो आप सेपरेशन ऑफ वेरिएबल की हेल्प से सॉल्व कर सकते हैं, उसके आ-, आगे का क्वेश्चन फिर होता है जो हमें सॉल्व करना होता है, क्योंकि इनके अंदर भी सेपरेशन ऑफ वेरिएबल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, इसलिए सेपरेशन ऑफ वेरिएबल तो पढ़ना ही पड़ेगा, method of separation of variable. और इसके बाद हमारा जो फोर्थ क्वेश्चन है टू डायमेंशनल लाप्लास इक्वेशन, तो इसे आपको कर लेना, 100% चांसेस है कि देखने को मिलेगी ये। ये 2 मार्क्स में भी देखने को मिल, मिल सकता है इससे क्वेश्चन रिलेटेड, और 7 मार्क्स में भी, तो इसको देख लेना। फिर अगला क्या है, इन, इन तीनों टॉपिक में से एक क्वेश्चन आएगा कॉम्प्लेक्स फोरियर ट्रांसफॉर्म, तो ये ऊपर वाले कर लेना, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा ये भी। और इसके बाद ना एक क्वेश्चन इन तीनों में से एक आएगा, इन तीनों में से एक आएगा कॉम्प्लेक्स फोरियर ट्रांसफॉर्म और Fourier sine and cosine transform, application और application of Fourier transform in partial differential equation. 100% chances है एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा इनमें से, तो देख लेना। ज़्यादा हार्ड है भी नहीं, ये भी सिंपल से ही होते हैं, ज़्यादा हार्ड नहीं होते। और इसके बाद क्या है, कर्व, कर्व फिटिंग, तो कर्व फिटिंग देख लेनी है आपको, एक्सपोनेंशियल कौन कौन से कर्व फिट, आपको स्ट्रेट लाइन, ये सब कर्व देख लेने हैं।
तो ये देख लेना, हंड्रेड परसेंट चांसेस हर साल आ रहा है, तो इसको तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। फिर कोरिलेशन एंड रैंक कोरिलेशन, इसके भी हंड्रेड परसेंट चांसेस है, ये भी देखने को मिल सकता है। इसके बाद आ जाता है रिग्रेशन, इसके भी, और इसके बाद मूवमेंट, स्क्यूनेस और कुर्टोसिस, इनके अंदर ना ये आपको थ्योरी में भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है टू मार्क्स में, और सेवन मार्क्स में भी एक लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है। बस यही क्वेश्चन कर लेना है यूनिट थ्री में। और इसके बाद हम आ जाते हैं यूनिट फोर पर। यूनिट फोर में क्या है, रैंडम वेरिएबल। रैंडम वेरिएबल में डिस्क्रीट एंड कंटिन्यूअस दोनों कर लेने, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। इसके बाद अगला है जो सेकंड है एक्सपेक्टेशन एंड वेरिएंस, इसके भी हंड्रेड परसेंट चांसेस से टू मार्क्स में भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, इसे कर लेना। और इसके बाद ना इन तीनों में से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे, इन तीनों में से ही दो क्वेश्चन हम हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। Binomial distribution, distribution, Poisson distribution, normal distribution. सब में पहले आपको यही तीनों टॉपिक करने, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार आता है इनसे तो, तो ये तीनों टॉपिक करने, इनसे दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे ही। और इसके बाद ना यूनिट फाइव पर आ जाते हैं। यूनिट फाइव में क्या है, हाइपोथेसिस और नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस, ये टू मार्क्स में क्वेश्चन मिल सकता है आपको देखने के लिए, तो इसको पढ़ लेना, टू मार्क्स में इसके ऊपर बेस्ड थ्योरी आ सकती है। टी टेस्ट और जेड टेस्ट में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, इसको अच्छी तरीके से पढ़ लेना। और काई स्क्वायर टेस्ट, तो इसको ना, इसको तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ के जाना, ये तो हर साल पूछा जा रहा है, इसको तो करके ही जाना, ये आएगा जरूर, हंड्रेड परसेंट चांसेस है। और इन दोनों में से एक आएगा, और काई स्क्वायर टेस्ट तो हंड्रेड परसेंट आएगा। और एक क्वेश्चन आएगा कंट्रोल चार्ट से, पी, एन पी और सी चार्ट से, तीन क्वेश्चन ये हो गए, तीनों क्वेश्चन ऐसे आ जाएंगे इनसे। तो एक, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट ये आएगा, इन तीनों में से एक क्वेश्चन आएगा, पी चार्ट का आएगा या एन पी, एन पी का या सी चार्ट का। और इसके बाद जेड टेस्ट या और टी टेस्ट में से एक क्वेश्चन आएगा। तो इस तरीके से आएंगे और ये वाले टू मार्क्स में देखने को मिल सकते हैं। बस यही क्वेश्चन करने हैं यूनिट फाइव में। तो पहले आपको कौन कौन सी यूनिट करनी है, पहले आपको करनी है थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ यूनिट, इजी सी यूनिट है। और उसके बाद करनी है फर्स्ट यूनिट और उसके बाद करनी है सेकंड यूनिट। बस इस तरीके से आपको कर लेना है। समय पहले इसको आपको अच्छी तरीके से पढ़ के चले जाना, इससे आपके कम से कम।